तैमूर फ़ार्मिंग आपका स्वागत है। मैं हूँ आपका दोस्त तनवीर शेख। फिर आपके लिए कुछ खास लेके। दोस्तों, हर वक्त आपके लिए खोजा जाता है कुछ ना कुछ नया। तो आज फिर आपके लिए एक बहुत ही शानदार चीज़ लेके आया हूँ मैं, जो है मछली पालन के रिलेटेड। तो दोस्तों, चैनल पर नवे आओ, चैनल को सब्सक्राइब करने लाल बटन बेल आइकन भी दिया है। अगर आप फेसबुक पेज पे देख रहे हैं हमारा वीडियो तो वीडियो को फॉलो करना या चैनल को फॉलो करना ना भूलें। दोस्तों, आज की बात करेंगे खेतों में मछली पालन कैसे करें। ये बहुत ही अहम है। हमारे किसान भाई जो कि परंपरागत खेती कर रहे हैं, उसको हम एक जोड़ धंधे से जोड़ रहे हैं, वो है मछली पालन, जो कि बहुत ही कारगर और बहुत ही फ़ायदेमंद है। वो कैसा करना है हम आज आपको पूरी विधि इस वीडियो के माध्यम से बताएँगे। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें ताकि किसी का फ़ायदा हो। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं खेत में मछली पालन कैसे करें। किसान भाई अपनी आय बढ़ाने के लिए खेती के साथ साथ मछली पालन है। आजकल खेतों में ही तालाब बनाकर और उसमें वर्षा का जल संचय करके कई किसान भाई मछली पालन कर रहे हैं। आइए जानते हैं कि खेतों में मछली पालन शुरू करने और तालाब निर्माण करने के लिए क्या-क्या ज़रूरी बातें हैं। तो दोस्तों, हम स्टेप बाय स्टेप आपको बताएँगे क्या-क्या ज़रूरी है और कैसा ये बनाना चाहिए। तालाब की गहराई एक दशमलव पाँच से दो दशमलव मीटर होनी चाहिए। इससे अधिक गहराई से मछली पालन पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। तालाब का आकार आयताकार होना ज़्यादा लाभदायक होता है। जिन क्षेत्रों में रेतीली मिट्टी हो, वहाँ तालाब की तली का उचित उपचार किया जाना आवश्यक है, जिसके लिए विभिन्न विधियाँ काम में ली जा सकती है, जैसे soil compaction, bentonite clay, polythene layer आदि। इन विधियों में पॉलीथीन लेयर का इस्तेमाल करने से जल के रिसाव को नगण्य कर पर कर पाना संभव है। तालाब में बीज डालने से पहले तालाब की पानी एवं मृदा की गुणवत्ता का प्रयोगशाला में प्रशिक्षण परीक्षण करवाना आवश्यक होता है। तालाब में बीज डालने के लिए पाँच से दस सेंटीमीटर आकार के बीज किसी प्रमाणित केंद्र से लेकर एक निश्चित अनुपात जैसे इंडियन मेजर कार्प, रोहू, कतला, नैन के लिए एक दशमलव एक दशमलव एक या तीन दशमलव चार दशमलव तीन में डाल, डालने ज़रूरी होता है। मछलियों की उचित वृद्धि हेतु इनके भार का दो से तीन प्रतिशत आहार प्रतिदिन देना आवश्यक है।
साथ ही साथ दोस्तों, तालाब में ऑक्सीजन का उचित प्रबंधन बनाए रखने हेतु पेडल व्हील एरेटर का उपयोग किया जा सकता है। मछलियों की प्रजातियों का चयन सावधानी पूर्वक करना चाहिए, जैसे कि ताज़ा पानी वाले क्षेत्रों में मुख्यतः से इंडियन मेजर कार्प, रोहू, कतला आदि मछलियों का पालन करना चाहिए। तालाब में पादप प्लवक की संख्या बढ़ाने के लिए कार्बनिक गाय का गोबर गोबर एवं अकार्बनिक खाद, यूरिया, सुपर फास्फेट आदि का प्रयोग किया जा सकता है। ये पादप प्लावक मछलियों के लिए उपयुक्त आहार का कार्य करते हैं। इससे बाहरी स्रोतों से दिए जाने वाली कृत्रिम आहार की मात्रा में कमी आएंगी एवं लागत मूल्य कम होगा और किसान के साथ लाभ प्रतिशत में वृद्धि होगी। दोस्तों, आज की वीडियो में हमने देखा खेतों में मछली पालन कैसे करें और क्या है इसके गुण विशेष। तो वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching.